नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है Udaipur Classes में। जैसा कि आज हम बात करने वाले bstc college allotment 2022 को लेकर, क्या काउंसलिंग वापस शुरू होगी, क्या क्या सीटों के अंदर बढ़ोतरी होगी, क्या संपूर्ण जानकारी पे चर्चा करेंगे। और जो दैनिक भास्कर के अंदर जो न्यूज़ आई है वो क्या सही है या फिर गलत है, उसके बारे में चर्चा करेंगे। वीडियो को पूरा देखें और फिर बता रहा हूँ कि लाइव प्रूफ के साथ सारी की सारी आपको इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है, तो वीडियो को छोड़ के न जाए। बाकी आपको बाकी की तरह हम आपको बोल दें कि अभी अभी लिस्ट जारी हुई और आपको गुमराह नहीं कर सकते। हम आपको बिल्कुल लाइव प्रूफ बता रहे हैं और लाइव प्रूफ के साथ आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है, तो वीडियो को पूरा देखें, अपने सभी साथियों को शेयर वेयर कर देना। तो ये देख लीजिए, ये नीरू मैम के द्वारा एक अपडेट है कि प्री डिलेड नीरू भारद्वाज ने बताया है कि मेरिट और कॉलेज सीट के आधार पर काउंसलिंग की तैयारी इस बार सीट में बढ़ोतरी होने की उम्मीद है। और मेरी जो कॉल पे बात हुई वो भी मैम ने यही बताया था कि और भी कॉलेज नए ऐड होने की संभावना है और और भी सीटों में बढ़ोतरी होगी। तो वैसा का वैसा यहाँ पे प्रूफ देख लीजिए। और काउंसलिंग देरी से शुरू होने का कारण है कि जल्दी से इस संबंध में आदेश भी जारी कर दिया जाएगा कि आपकी कॉलेज सीटें बढ़े बढ़ेगी और नए कॉलेज भी आपके ऐड होंगे। अब हम बात करेंगे गुरुजी हमने काउंसलिंग में भाग ले लिया और काउंसलिंग होने के बाद कभी दोबारा से काउंसलिंग शुरू होती क्या, तो उसके बारे में मैं लेके चलता हूं आपको 2021 के बारे में और आपको पुरानी यादें को ताज़ा करता हूं। यदि आपका कोई भाई है, मित्र है, आपका साथी है, कोई भी है आपका मिलने वाला है, उसको पूछ लेना जिसका 2021 के अंदर सिलेक्शन हुआ है, जिसका 2021 के अंदर सिलेक्शन हुआ उसको पूछ लेना अच्छी तरह से कि किस प्रकार से वो मैटर रहा था, उसके बारे में आपको मैं बताने वाला हूं। तो एक बार देख लीजिए इस वाले प्रूफ को, आपको बताने वाला हूं। चलो ये आ गया 2021 की बात कर रहा हूँ। आपको वीडियो को पूरा देखना होगा, यदि आपको कोई समझना है तो आपको पूरा देखना होगा। 2021 में क्या हुआ था, 2021 की बात कर रहा हूँ। ये 2021 की साइट से मैंने अभी अभी डाउनलोड किया है और इसके बारे में हमारे को काफ़ी अनुभव है। पिछली बार जो आपके पालाराम मेहता सर से करवाते थे, जो अभी आपका पूरा का काम वो संभालते थे, तो उन सर से भी हमारी काफ़ी बातचीत होती रहती थी और हर लेटेस्ट अपडेट मैं सबसे पहले लेके आता हूँ मेरे चैनल के द्वारा, क्योंकि सबको पता है कि मैं कोई जानकारी लेके आता हूँ तो उसके पीछे कोई प्रूफ होता है तभी मैं एक वीडियो लेके आता हूँ। बाकी उसके बारे में फेक जानकारी मुझे देना कोई मेरा मकसद नहीं है, ठीक है। तो 2021 की बात कर रहा हूँ। 2021 में आपकी काउंसलिंग शुरू कब हुई थी? चलो ये तो कॉलेज अलॉटमेंट लिस्ट है क्या, चलो कॉलेज, हाँ। उसके बाद एक बार आपको ये दिखा देता हूँ। देखो पिछली बार की मैं बात करता हूँ, आपको सारा का सारा समझ में आ जाएगा। ये गारंटी की वीडियो आप पूरा देख लोगे ना तो आपको फिर बाकी वीडियो देखने की आपको आवश्यकता नहीं होगी।
तो इसमें अभ्यर्थी के लिए महत्वपूर्ण सूचना है काउंसलिंग कैलेंडर, ठीक है। और आपकी काउंसलिंग पंजीकरण शुल्क तीन हज़ार का भुगतान करने के लिए आपकी तारीख क्या थी, तीस नौ दो हज़ार इक्कीस से शुरू होकर पाँच दस दो हज़ार इक्कीस तक चलेगी। और आपको कॉलेज अनलॉक लॉक करने का आपका है तीस नौ से छः दस तक चलेगा, ठीक है। ये आपका था, यानी तीस तीस नौ से आपकी काउंसलिंग शुरू हुई थी और ये पाँच दस तक, ठीक है। और ये काउंसलिंग शुरू हुई थी, उसके बाद आपका ये आपका अलॉटमेंट लिस्ट जारी हो गया था। देखो आपकी काउंसलिंग तीन से नौ से चली थी और वो पाँच दस तक आपकी काउंसलिंग चली थी, ठीक है। और पाँच दस से चली और यानी आपके अट्ठाईस दस को आपका क्या हो गया, अट्ठाईस दस को आपका कॉलेज अलॉटमेंट लिस्ट भी जारी हो गई। यानी आपका तीस नौ से आपकी काउंसलिंग शुरू हुई थी और वो चली थी पाँच दस, ठीक है। पाँच दस और अट्ठाईस दस को आपकी तो काउंसलिंग का रिजल्ट, फर्स्ट लिस्ट का रिजल्ट भी आ गया, यानी पाँच यानी तेईस दिन बाद आपकी फर्स्ट लिस्ट का रिजल्ट भी जारी हो गया, ठीक है। अट्ठाईस को आपका रिजल्ट जारी हो गया और रिजल्ट जारी होने के बाद और भी नए कॉलेज ऐड हुए, ठीक है। और कॉलेज ऐड कौन से हुए वो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, ये देख लीजिए। ये कॉलेज कब ऐड हुआ, देखो जब आपकी लिस्ट जारी हो गई थी अट्ठाईस को आपकी लिस्ट जारी हो गई अट्ठाईस दस को, और अट्ठाईस दस को देखो नए कॉलेज ऐड हुए, देखो कहाँ कहाँ पे हुए, झुंझुनू, सीकर, सीकर, चूरू, जयपुर, झालावाड़, झालावाड़, तो ये आपके सात कॉलेज ऐड हुए, ठीक है। देख लो अट्ठाईस को आपकी लिस्ट जारी हो गई, फिर भी और नए कॉलेज ऐड हुए, ठीक है। इसलिए बता रहा हूँ कि इस बार भी लिस्ट देरी से जारी होने का कारण क्या है वो भी बताऊंगा, ठीक है। उसके बाद वापस ये इक्कीस बारह को भी देखो नए कॉलेज उड़े हैं, ऐड हुए। देखो आपकी फर्स्ट लिस्ट आ गई थी अट्ठाईस दस को, फिर भी आपके नए कॉलेज ऐड हुए, ठीक है। इसके अंदर आपके दो कॉलेज और बताता हूँ, ये आपका बता रहा हूँ, इसके अंदर आपके कितने, इसके अंदर आपका एक कॉलेज ऐड हुआ और ये हुआ था कब, आठ जनवरी को, ठीक है। और आपका रिजल्ट कब आएगा, अट्ठाईस दस को आपका रिजल्ट आ गया फर्स्ट लिस्ट का, फिर भी कॉलेज ऐड हो रहे हैं, देखो ये देखो, और इसको देख लीजिए आप, ये आपके तीन कॉलेज जयपुर में ऐड हुए हैं और ये कब हुआ था, छः दस को, ठीक है, छब्बीस जनवरी को भी हुए थे, सॉरी छः दस को हुआ था, ठीक है। और उसके बाद हम बात करते हैं कि इसके बाद और कौन सा हुआ, तो उसके बाद ये आपका देख लीजिए आठ कॉलेज और भी नए ऐड हुए और ये कॉलेज कब ऐड हुए, ये कॉलेज आप देख लीजिए, ये कॉलेज आपका ऐड कब हुआ था, ठीक है, हाँ ये कॉलेज भी आपके सात आठ और कॉलेज ऐड हुए। उसके बाद हम बात करते हैं ये कॉलेज, ठीक है, तो ये आपके उन्नीस कॉलेज ऐड हुए हैं, ठीक है, कितने, उन्नीस कॉलेज। और ये कब हुआ था ये भी देख लीजिए कि आपके जब काउंसलिंग शुरू हो गई, लिस्ट जारी हो गई उसके बाद, यानी आपका ये पंद्रह दस का, ठीक है, सॉरी पंद्रह बारह का, ठीक है, ये आपने अच्छी तरह से देख लिया होगा। तो मैं आपको पूरा का पूरा समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि देखो ये आपकी काउंसलिंग तीस नौ से शुरू होकर पाँच दस तक चली, ठीक है, पाँच दस तक, ठीक है। और ये आपका इधर आपका फर्स्ट लिस्ट जारी हो गई थी, ये देखो आपकी फर्स्ट लिस्ट जारी हो गई थी अठारह दस को, सॉरी अट्ठाईस दस को, यानी तेईस दिन बाद आपकी जो फर्स्ट लिस्ट जारी हो गई। फर्स्ट लिस्ट जारी होने के बाद वापस आपकी पुनः काउंसलिंग शुरू हो गई थी। देखो फर्स्ट लिस्ट जारी होने के बाद वापस आपकी आपकी देखो मैं फर्स्ट लिस्ट आपकी जो आपकी काउंसलिंग शुरू हुई थी तीस नौ से, तीस नौ से काउंसलिंग शुरू हुई थी और वो चली थी पाँच दस तक आपकी काउंसलिंग, और अट्ठाईस को आपका रिजल्ट भी आ गया, अट्ठाईस को फर्स्ट लिस्ट का रिजल्ट आ गया और रिजल्ट जारी होने के बाद वापस आपकी पुनः काउंसलिंग शुरू हुई थी। देखो इसमें साफ साफ बता रखा है कि तीस नौ से सत्रह दस तक प्रथम चरण में पंजीकरण के संस्थान विकल्प हेतु चयन किया काउंसलिंग कैलेंडर जारी किया गया था। पश्चात अट्ठाईस दस और तीस एक तक आपके प्रवेश हेतु ऑनलाइन भी आपके कॉलेज मिल गए थे। रिपोर्टिंग की सुविधा प्रदान की गई थी। मानवीय उच्च न्यायालय के निर्णय के अनुसार निर्णय के अधीन शासन द्वारा जारी आदेश को अनुपालन के सत्र 2021-22 में प्रवेश नवीन निजी अध्यापकों को संस्थान में काउंसलिंग में सम्मिलित हेतु निधि निर्देश मिलने का उपरांत प्रथम चरण में संशोधित काउंसलिंग कैलेंडर निम्न अनुसार जारी किया जाएगा। यानी आपको फर्स्ट काउंसलिंग भी हो गई थी, आपका फर्स्ट अलॉटमेंट लिस्ट भी जारी हो गया था, उसके बाद वापस आपकी पुनः काउंसलिंग शुरू हुई थी। इतनी लंबी रामायण लेने का मेरा यही मकसद है कि आपको समझाना है। काफ़ी बच्चे कमेंट करें कि सर हमने काउंसलिंग करवा दी, अब थोड़ी कॉलेज ऐड होंगे ना, अब काउंसलिंग थोड़ी शुरू होगी। तो पिछले दिनों को याद करो, जो पिछले 2021 के अंदर जो विद्यार्थी हैं उसको सबको पता है। तो वापस आपके नए कॉलेज हुए, ऐड हुए, और नए कॉलेज ऐड हुए तो वापस आपकी तीन हज़ार का चाल काउंसलिंग करने का आपको वापस मौका मिला। ये मौका कब मिला? ये मिला था बारह, सॉरी, बीस बारह से तीस बारह तक, बीस बारह से तीस बारह, यानी दस दिन का आपको वापस मौका मिला था दिसंबर वाले महीने में, ठीक है। बीस, हाँ, बारह, हाँ ठीक है। अब आपको बीस बारह से तीस बारह तक, और वापस आपकी लिस्ट कब आई थी? लिस्ट आई थी मार्च में, और वो आपका था बीस बारह से, बीस बारह से काउंसलिंग शुरू हुई थी और वो काउंसलिंग तीस बारह यानी दिसंबर। तो आपका जनवरी पूरा निकल गया, फरवरी पूरा निकल गया, और मार्च में जाकर तीन मा-, दो मार्च तक आपकी काउंसलिंग का फर्स्ट लिस्ट वापस लिस्ट जारी हुई, यानी तीन महीना, आप मान के चलो कि ढाई महीने का समय निकाल दिया। तो ये क्या है कि नए नए कॉलेज ऐड होते हैं, इसी कारण से आपकी काउंसलिंग में लंबा समय लग रहा है, यही कारण है, ठीक है ना। तो आप सभी, सभी विद्यार्थी यही कमेंट करते हो कि सर हमारे काउंसलिंग ने करवा दिए तो अब क्या नए कॉलेज ऐड होंगे। तो उनका नीरू मैम का यही कहना है कि यदि तीन कॉलेज और भी नए ऐड होने की संभावना है, इस कारण से हम तीन कॉलेज ऐड हो जाते हैं तो आपकी रीकाउंसलिंग वापस हम शुरू करते हैं, और यदि तीन कॉलेज ऐड नहीं होते हैं तो आपने जिन्होंने काउंसलिंग करवाई उसका फर्स्ट लिस्ट हम अलॉटमेंट लिस्ट जारी कर देते हैं। तो इसी कारण से आपकी फर्स्ट लिस्ट जारी होने में समय लग रहा है, आपको चिंता नहीं करनी है। फिर बता रहा हूँ, कोई भी अपडेट होगी तो सबसे पहले मैं आपके बीच में लेके आऊँगा, तो आपको चिंता नहीं करनी है, निराश नहीं होना है और फालतू के कमेंट नहीं करना है। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। और अपने सभी भाई को पूछ लेना जिसने 2021 के अंदर बीएसटीसी का एग्जाम दिया, काउंसलिंग कराई, उसको पूछ लेना। पिछली बार तीन महीने तक विद्यार्थी ने वेट किया, तीन महीने तक विद्यार्थी ने वेट किया था, कॉलेज लिस्ट जारी हो गई, उसका सिलेक्शन भी हो गया था, वापस री काउंसलिंग शुरू हुई थी तो वापस उसके सारे के सारे कॉलेज चेंज हो गए। किसी को जयपुर मिली तो उसके चेंज होकर भरतपुर हो गई, किसी को भरतपुर मिली तो उसका उदयपुर हो गए, है ना। तो ये मत सोचना कि काउंसलिंग एक बार हो गई तो नहीं, यदि कॉलेज ऐड होते हैं तो आपकी काउंसलिंग री काउंसलिंग वापस शुरू होगी और वापस आप काउंसलिंग में भाग ले सकते हो, पार्टिसिपेट कर सकते हो, नए कॉलेज भी ऐड कर सकते हो। तो इसको लेकर आपको चिंता नहीं करनी। इसी कारण से आपका फर्स्ट लिस्ट जारी होने में समय लग रहा है। और वैसे तो मैं आज और बात करने वाला हूँ, वहाँ से क्या जानकारी मिलती है। यदि कॉलेज ऐड होते हैं तो बिल्कुल आज आपके शाम शाम तक आपके नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा, और नहीं होते हैं तो भी आपके बीच में कुछ कोई अपडेट आ जाएगी। ठीक है, ओके, मिलते हैं शाम को, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।